नमस्कार सत्यमेव न्यूज में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ मांसिया चारे बुल्जिन की शुरुआत करेंगे खास ख़बरों के साथ लेकिन सबसे पहले एक नजर सुर्खियों पर 26 परिवार खादी सुरुक्षा के लाब से वन्चित 11 दिन बीतने के बाद भी लाब नहीं मिला बारिश से बादिद मैच रॉयल्स ने डेर डेविल्स को 10 रन से हराया गरों में दोड़ा हाई वोल्टेज विद्यूत करन महिला जुलसी दोड़ प्रतियोगिता का आयोजन ग्रामिनों ने लिया भाग पाली के खिवाना कस्बे के आदर्श उच्च माधमिक विद्याले में डॉक्टर भीम राव अंबेट कर 127 जहनती समहारों शिक्षा विभाग के निदेशा अनुसार प्राधान चार्य प्रकाश्चन जाट की अद्जिक्षता में हर्श उल्लास के साथ मनाए गए जिसमें जाट ने विद्यार्टियों को बावा साहिब के जीवन परिचे के साथ उनके व्यक्ति गत्व क्रतित्स वपर प्रकाश डालते हुए विभन प्रतियोंगिताओं का आरेजन किया जिसमें चित्रकला प्रतियोंगिता में सुरेश पटेल, निबन प्रतियोंगिता में किरन कमर, सविधान की प्रस्थामना विविशेष्टा में राहुलाचारि श्री मारवाड मेगवाल सेवा संस्थां के 27 अप्रेल 2018 को प्रस्तावित सामोहिक विवाव सम्हारों को लेकर संस्थान परिसर में भवरलाल सुमन उप्रधान की अजिक्षता में बैठिका आयुजन किया गया बैठिक में पंजिक्रत जोडों के प्राप आविदनों की ज्वाश की गई बैठिक में सचव सुखा राम ने आयुजन की व्यवस्था के संबंध में अब तक की प्रग्रिती से अवगत करवाया बैठके दोरान समाज के बंधों ने निर्मान कारे का अवलोकन कर आवशक दिशान निर्देश दिये बिगानेर गे खाजुवाला में राजिस्थान शिक्षक संग शेखावत उपशाका खाजुवाल का वार्शिक अधिवेशन ग्राम पंचायर खाजुवाला सभागार में संपन हुआ अधिवेशन की अधिक्षता सतिवीर से इंग व्याख्याता ने किए प्रवक्ता दानाराम निठार्वाल ने बताया कि अधिवेशन में मुख्य वक्ता संग के प्रदेश मंजी श्रवन पुरोहित रहे प्रोहित ने समस्याओं के समाधान हेतू आगामी रणनीधी पर चर्चा की जिसमें पुरानी पेंशन व्यवस्था पुनः शुरू करने, स्कूल निजिकरन का विरोध करने, समय व्रद्धी के विरोध आंदोलन शुरू करने का आवान किया समारों में कैलाश मेगवाल नरेंद्र भार्ग, धन्ना राम, मुकेश विश्णोई एवं मोहला सारस्वत ने शिक्षिकों की समस्याओं पर चर्चा की धर्यावद उप्खन के मुंगाना कस्बे में, जगलावदा जानी वाले रोड पर नालिया नहीं होने से, लोगों ने सार्वजनिक विभाग के खिलाव, जमकर नारिबाजी की लोगों का कहना है कि पिछले एक वर्ष से इसी तरह लोग गंदगी से गुजरते हैं पर प्रशासन का कोई ध्यान नहीं है पर आज लोगों का गुसा फूर पड़ा, लोग गंदगी ने अपना जीवन जी रहे हैं और जहां सच्छता की बात की जाती है, एक तरह ये नजारा धजिया उड़ा रहा है आए दिन गंदगी, बदबू, एमों मच्चरों से परेशान हो रहे लोगों में बिमारी अपनप रही हैं ग्रामिडों ने इस पर मार्क पर शीग्र से शीग्र नाली निर्मान कर गंदगी से निजात दिलाने की कोशिक कर रहे हैं सर्मच्रा उप्खण अधिकारी ताहिर एहमद बुधवार को आंगई पंचायत के जिन्दापुर गाउं में जन सुनवाई की जन सुनवाई में बिजली, पानी और अतिक्रमन का मुद्दा चाया रहा जन्दापुर के ग्रामिन वासियों ने उप्खण अधिकारी को बताया कि गाउं में करीब एक दर्जन अवैद नल कनेक्शन कर रहे हैं जिससे कुछ लोग पानी भर पा रहे हैं और कुछ नहीं भर पा रहे उप्खण अतिकारी ने मौके पर ही अवैद कनेक्शन करने वालों के खिलाब कारिवाही की गई गाउं के लोगों ने बताया कि स्कूल की चार दिवारी के उपर कुछ दबंग लोगो द्वारा गोबर के उपले कंडे थाप रगे हैं तो SDM ने मौके पर पहुचकर स्कूल की चार दिवारी के उपर से अतिकरमन को हटवाया और आंगनवारी केंडर के आगे पानी भरा हुआ है उसी को लेकर आंगनवारी केंडर की चार दिवारी नहीं है S.D.M. ने आंगई पंचाय सरपंच को पांच दिन के अंदर आंगनवानी केंडर की चार दिवारी करने का आदेश दिया दौलबर जिले के उपतैसिल कंचनपुर छेत्र के गाउं रहल में बाबा रामगिरी के मेले के उपलक्ष में प्रतिवर्श की भाती दौर प्रतियोगिता का आयोजन ग्रामिनों की कमेटी द्वारा आयोजित किया गया जिसमें विपिन्न प्रतियोगियों ने भाग लिया तथा डॉड के दौरान प्रदम स्थान पर भोला शर्मान निवासी, वीरपूर, कस्बान नगर तथा दूते स्थान पर राम वकील गूरजर, ग्राम पंचायजन सौल, जिला भरतपूर ने स्थान प्राप्प किया तदा दौर प्रतियोगिता के दौरान राश्री मानवा अधिकार की तरफ से विरेंद्र गूर्जर एवं समुद्र सिंग, बंटी, मुंची सिंग, राम मकुल, यश्वीर गूर्जर, गोविन, राम बरन एवं समस्त ग्रामवासी मौजूद रहे धौलबर जिले के बाड़ी उपखन में राजस्तान राजस्तोर सेवा परिशत की कर्मचारियों ने मुख्य मंत्री वसुंद्रा राजी के नाम उपखन अधिकारी कारयाले पहुँचकर, उपगन अधिकारी जील मीना को ग्या पंसों पाक राजसान राजस्तोर सेवा परिशत की मांगों एवं 22 जून 2017 को हुए समझोतों की पालना नहीं होने के विशे में ग्यापन दिया है जिसमें तहसीलदार राजी कानून एवं पटवार संग तीनों संगटनों के प्रतनिधियों ने आरोप लगाया है कि पटवारी, गिरदावर और तहसीलदार सेवा के सैफ मंच राजसुद सेवा परिशत द्वारा गत वर्ष 22 जून को राजसरकार से समझोता किया था लेकिन उस समझयते को एक वर्ष बीटने को है लेकिन फिर भी राजसरकार ज्वारा किसी प्रकार की कोई कारिवाहिक अमल में नहीं लाई गई है जुनजनू में अजमेर विद्यूत निगम के टेखनिकल करमचारियों ने निगम के चीफ एंजिनियर और जिला कलेक्टर को ग्यापन दिया करमचारियों ने बताया कि टेखनिकल करमचारियों की पे ग्रेट को लेकर लंबे समय से मामला चल रहा है अब कोट ने निगम को आदेश दिया है कि जल से इसे लागू किया जाए करमचारियों ने बताया कि अजमेर विद्यूत निगम के MD के नाम पर चीफ एंजिनियर को ग्यापन दिया गया है जिला कलेक्टर को मुख्यमंजी के नाम पर ग्यापन दिया गया है कर्मचारियों ने सरकार को चेतावनी दी है कि जल से जल इस पर नेने नहीं किया गया तो राज कमेटी के आवान पर आंदोलन भी किया जा सकता है कर्मचारियों की जो टेकनिकल कर्मचारियों की ग्रेट पया की मांग काफी दिनों से लंबी चल लिए जो अभी हमने कोट में याची का दायरी की थी च्यार अपरेल को जिसका डिशिजन आया चे अपते में सरकार को लागो करने का डिशिजन दिया है और पिछे से एरियर भी लगाने का आदेश दिया है उसके लिए हम ऐसे साब को और जिला कलेक्टर मौदों को ग्यापन दे रहे हैं अगे हमारा जो पर्तेश का डिसीजन होगा, अहरताल होगा या कुछ भी होगा पर्तेश के डिसीजन पर होगा माननी नहले के दुवारा वर्स 2015 में राज़तान विदूत तकनिगी करमचारी एसेशन के दुवारा ग्रेड पे के मुद्दे पे कोर्ट में केस दार किया था जिसका फैसला लगबग तीन वर्स के बाद में 2018 में अभी 14 मार्च वाया है उस फैसले को 6 अपते में सरकार को इंप्लिमेंट करना है जिसके लिए करमचारी के दुवारा पूरे रास्तान में आज जिला एड़क्वार्टर पे अडिक्शने बेंता के माध्यम से और जिला कलेक्टर के माध्यम से माननी मुख्यमंतरी मोधिया को ग्यापन दिया जाएग ताकि वो करमचारी की बावनाओं को देखते हुए इस फैसले को जल्दी से जल्दी लागू करे और माननी मुख्यमंतरी मोधिया चेह में पूरी उमीद है कि वो इस फैसले को अतिसिगर लागू करेंगी इसके लिए हम करमचारी की तरब से आज दिक्शने बेंता को और ज दायक ब्रजेंद्र ओला थे पूर्व मंतरी ब्रजेंद्र ओला ने कहा कि जोतिराव फूले ने शिक्षा की अलग जगाई थी उस समय शिक्षा का अधिकार नहीं था लेकिन फूले ने शिक्षा के लिए जिन्दगी लगा दी जोतिराव फूले एक समाज के सुधारत थी जिसका परेणाम हमारे सामने हैं। कारेखन की अधिक्षिता जिला प्रमुक सुमन राइला रही। जिले साब के आज 181 जनम दिन है महात्मा जोती फुले ने उसमें इस्तरी शिक्षिया का अलग जगाया जब पुर्सों को भी पढ़ने का दिकार नहीं था। वहाँ दोरी वेवस्ता थी अंग्रेजूं का तो सासंथाई पर राजा माराजाओं का भी था। और शिक्षित होने के लिए किशी को कोई सुविदा थीर ना दिकार था। जो भी समाज सुदार को हैं चाहे वो महात्मा जोती भाफुले होएं चाहे जर्स्वति जयानन हो एंहिए चाहे आपके रहधास होएं चाहे जो भी होएं उन सब को इतनी कंटनाईयों का सामना करना पड़ा एकि और आज जो समाज में जो गरलाव है आज आज जालावार जिले के गंधार उपकंड के धाबला फीडर से जुड़े सैंकला गाउ में 11,000 वोल्टेज बिजली के तार गाउं के समीव खेतों में नीचे जूल रहे हैं जिसकी वज़ा से किसानों के खेतों में खड़े संत्रे के पौधे को चू रहे हैं पौधों में करंट आ रहा है सैंकला गाउं के किसानों ने बताया कि बगीचे से जो लाइन गुजर रही है इसके तार बहुत नीचे हैं और संत्रे के पौधों को चू रहे हैं जिसकी वज़े से कई बार पौधों में करंट आ जाता है पौधे भी सूख गए हैं कई बार हमें करण के जटके लग चुके हैं खेत में निंदाई खुदाई का काम भी नहीं कर सकते तता बगीचे को पानी भी नहीं पिला सकते इस बारे में हमने जी एसेस पर जानकारी दी परंतु अभी तक कोई भी विद्यूत करमचारी यहां तार सही करने नहीं आया जुनजनों की बिलानी पुलिस ने बड़ी सफलता प्राप्त करते हुए अजय जैतपुरा हत्याकान के एक और आरोपी को और मिंटू मोर्जिया गैंक के शूटर बलकेश पुतर सत्यवान जाट को गिरफतार किया है बलकेश को बिलानी पुलिस ने राजगर रोड पर एक आटोमेटिक पिस्टल के साथ गिरफतार किया है बलकेश चुरू जिले के हमीर वास्थाना इलाके के नंदा का बास का रहने वाला है जो मिंटू मोर्जिया गैंक के लिए काम करता है बलकेश पर पूर्व में भी हत्या का प्रयास आर्म्स एक्ट और मारपीट के जैसे मामले चल रहे है अज़र जैदपुरा पर सादल पर कोर्ट में होए फाइरिंग में बलकेश नामजद आरोपी था आज ये मदलल C.I.S.H.O. और बिली पूनिया और साथे टीम ने आज राजगर रोड से बलकेश जजड या को अरेश्ट किया है इस वैपन के साथ बड़ा ही सोफ चिकेटट वैपन है और ये वैपन के जोर पे अपनी सूसल मेडिया पे फोटो वैरल करके और समाज में बहुत पन कर रहा था और कहीं से बाप पीछे मामले भी दरज है और यह जादपुरा गैंग में जो जादपुरा मुडर हुआ था उसमें बांटेट एक्यूजड है नामजद एक्यूजड है और दूसरी बात ये जादपुरा का प्रतितन्दी गैंग का सदश है इससे पहले जाना पिलानी स्ट आपने मोनुपीपली नाम के आत्मी को आर्म के साथ अरेस्ट किया था और ये विशेश टीम बिडित की गी है आर्म्स के खारवाई क्रिपने के प्रिष्ट इकोन से और लगातारिश में सफलता मिलरी और आगे परियाश जारी जाएंगी इससे आगे अनसंदान किया रहा है और किस-किस के पास सत्यार और मिल सकते हैं तो चैन सलाने कोशिच करेंगे अनसंदान करते हैं ये प्रोफेशनल क्रिमिनल है और चूंकि आप जैसे मैं आपको बता रहा हूं जैदपुरा गैंग का एंटी गैंग का सदश्य है और जैदपुरा मर्डर केस में वांटेड अ साले में भरती कराया है वहीं अचानक दोड़े करंट से घर में लगे विजुद मीटर साहिद विबिन विजुद उपकरन भी फूग गए अचानक घर में दोड़े इस करंट की बाद ग्रामीन भाई के साए में हैं और आक्रोशित होकर डिसकॉम पर भी लापरवाही का आर जाने के बाद घरेलू उपकरोणों में भी आग लग गई है कि अचानक लाइट याई बारिंद पजरी शिकरी मीटर पजरी है और पंखा पजरी हो और टीवी और एनवाइटर पूरा बेट इसाइज जली हो यह अचाने के लापरवा राजसान रॉयल्स ने सवाईमान सिंग स्टेडियम में अपने गेंद बाजों के शांदार प्रदर्शन के दम पर बुधवार देर रात खेले गए एंडियन प्रिमेर लीग के ग्यार्वे संसकरन के बारिश से बाधित मैच में डेली डेर डेविल्स को दस रनों से हरा दि कि तबी बारिश आ गए काफी देर बाद बारिश रुखने के कारण डेली को 6 अवरों में 71 रनों को संशोदित लक्ष मिला दिल्ली इस लक्ष को हासिल नहीं कर पाई और 6 अवरों में 4 विकेट खोकर 60 रन ही बना सकी जिले के 2600 परिवार अभी भी खादी सुरक्षा का लाव लेने से वन्चित रह गए हैं ये वो परिवार हैं जिने योजना से लाभानवित करने के लिए प्रदेश की मुख्य मंत्री वसंदरा राजे ने प्रशासन को आदिश दिये थे सीम वसंदरा राजे को श्री गंगानगर दौरे के दौरान जन सभा में खादी सुरक्षा से वन्चित रहे लोगों की समस्या से उपसभावती अजय दावडा व अन्य ने अवगत कराया था तब सीम ने ततकाल 26 आवेदिकों को लाब देने के आदेश दिये थे लेकिन 11 दिन बितने के बाद भी आवेदिकों को योजना का लाब नहीं मिल सका है यह बाद भारतिय जंता पार्टी महिला मोर्चा की नगर मंडल अध्यक्ष पुषपा सिडाना फुटेला ने कलेक्टर ग्याना राम को ग्यापन सौप कर कही फुटेला ने बताया कि नगर परिशवत बोर्ड ने स्विक्रदी जारी कर दी तब भी D.A.S.O. ने इसे गंभीरता से नहीं लिया और बर्जन में फिलाल के लिए इतना ही देश-प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं सत्यमे व्यूज